nagaland विधानसभा चुनाव के लिए जहां चुनाव आयोग बहुत तैयारियां कर रहा है, वहीं सुरक्षा व्यवस्था को चाक चौबंद करने के लिए nagaland पुलिस भी पूरा जोर लगाया है और कई महीनों से वो काम कर रहे हैं। हमारे साथ हैं nagaland पुलिस के डीजीपी रूपिन शर्मा जी। रूपिन सर, Sansad TV में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आ, मेरा सर पहला सवाल आपसे यही कि जब भी किसी राज्य में चुनाव होता है तो खासकर जब nagaland की बात हो, क्योंकि nagaland तो पहले अशांत क्षेत्र रहा है, वायलेंस की बातें हुई हैं, उसमें इंप्रूवमेंट हुआ है, तो nagaland में वो विशेष हो जाता है। क्या तैयारियां सर, क्या चैलेंजेस आप फेस कर रहे हैं?
nagaland में लॉ एंड ऑर्डर रिलेटेड बहुत ज़्यादा चैलेंजेस नहीं हैं। आज की डेट में सिचुएशन काफ़ी पीसफुल है, वायलेंस बहुत ज़्यादा नहीं है। पोल रिलेटेड वायलेंस तो माइनर है, आ, हम एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, करते भी हैं, पर as policeman, as professional policeman हम सब जानते हैं कि दो आदमी कहीं किसी सड़क के कोने में लड़ाई कर लें तो उसको हम नहीं रोक सकते। कोशिश करते हैं पर हर जगह संभव नहीं है। पर election प्रोसेस को स्मूथली करने के लिए election कमीशन ऑफ India और भारत सरकार ने हमें 305 कंपनियां सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स और स्टेट आर्म पुलिस फोर्स की प्रदान की हैं। प्लस हमारे पास अपनी भी जितनी फोर्स है उसमें से भी हमने मैक्सिमम जितनी जुटाव कर सके हमने करवाया है। आप इमेजिन कीजिए कि इस समय करंटली nagaland पुलिस और central arm police, state police force में लाके करीब चालीस हजार पुलिस फोर्सेस तैनात हैं election प्रोसेस को स्मूथली करवाने में। तो हमें उम्मीद है कि election प्रोसेस स्मूथली हो जाना चाहिए। कोई मेजर चैलेंजेस जो आते हैं वो लॉ एंड ऑर्डर के सिवा जो आते हैं वो nagaland जैसे आपको सबको मालूम हुआ कि बहुत कोने में है, तो डेवलपमेंट रिलेटेड चैलेंजेस आते हैं, ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉब्लम है, सड़क अगर ठीक नहीं है वो प्रॉब्लम है, सेंट्रल फोर्सेस के लिए रहने के लिए या पुलिस फोर्सेस के रहने के लिए गाड़ियों की प्रॉब्लम है, या उनके रहने के लिए अरेंजमेंट ठीक नहीं है। जैसे बाकी स्टेट्स में होता है कि पुलिस फोर्स जाए तो किसी स्कूल में या कॉलेज में ठहरा दिया तो वो इजीली हो पाता है। हमारे यहाँ nagaland में पुराने समय से, बहुत पुराने समय से अंडर डेवलप्ड एरिया था या अनडेवलप्ड था, अब डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर के चैलेंजेस हैं, तो उसके चलते चैलेंजेस आते हैं। फिर कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम होती है क्योंकि इंटरनेट नेटवर्क और फ़ोन नेटवर्क सब जगह नहीं है। तो nagaland पुलिस और nagaland पुलिस के सभी अधिकारी गण सब मिलके हम लोग काफ़ी तीन चार महीने से इसकी सबकी प्लानिंग कर रहे हैं। जो इंफ्रास्ट्रक्चर हम सिक्योरिटी फोर्सेस और हम पुलिस फोर्सेस के लिए बेहतर कर सकते हैं कोशिश की है। आ, कुछ उसमें त्रुटियां अभी भी रह जाएंगी, कमियां रह जाएंगी, तो उसके लिए हम तत्पर हैं कि what whatever we can do we will try our best.
बट होपफुली ओवरऑल हम election ठीक से करवा पाएंगे, ये उम्मीद है।
रूपिन शर्मा जी, ये जो सारा डेमोक्रेटिक प्रोसेस रहता है, जनता अहम कड़ी है, जनता के लिए सब कुछ हो रहा है। आपको जनरल पब्लिक का या जो विलेज काउंसिल्स हैं उनका कैसी मदद मिल रही है, सही कोऑपरेशन मिल रहा है और आप उनसे क्या कहना चाहेंगे?
बहुत सी चीज़ें एक नए पर्सपेक्टिव से समझते हैं और देखते हैं, तो जिसके रहते एक बहुत बड़ी एक रे ऑफ होप दिखती है कि nagaland की जो मेन स्ट्रीमिंग और इंटीग्रेशन जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेसेस के साथ और डेमोक्रेसी के साथ और ज़्यादा स्पीड अप होगी।
रूपिन सर, ड्यूरिंग इलेक्शंस चाहे कैश फ्लो हो, चाहे लिकर हो, चाहे ड्रग्स हो, इनका भी जो आवाजाही है, चाहे आप सील कर देते हैं दूसरे राज्यों के साथ और चाहे विदेशों के साथ जो बॉर्डर होते हैं, फिर भी ये घटनाएँ होती रहती हैं, तो आपको स्ट्रॉन्ग स्टेप उठाने पड़ते हैं। कौन कौन से स्टेप्स उठाए सर, और इन केस कि ये अच्छा है, इस बार बेटर हुआ है, वो अगर आंकड़ों में हमें आप बता पाएं।
आंकड़ों में देना तो उचित नहीं होगा, पर जनरली एक असेसमेंट मैं आपको बता देता हूं कि आ, हमारे पास जो नॉर्मली election कमीशन election से 30-35 दिन पहले फोर्सेस भेजता है, इस बार election कमीशन ने बहुत सी फोर्सेस हमें करीब दो महीना पहले भेज दी थी। तो उन सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस को लेकर प्लस अपनी nagaland पुलिस को लेकर हमने around first week of January से ही, मतलब दो महीना पहले से ही हमने एरिया की सैनिटाइजेशन वगैरह स्टार्ट कर दी, व्हीकल्स चेकिंग स्टार्ट कर दी, ड्रग्स और लिकर वगैरह का इनफ्लो या कैश का इनफ्लो जो था वो कर्टेल करने की कोशिश की, प्लस अपने लॉ एंड ऑर्डर के सिवा पब्लिक में भी अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश की कि ये सब चीज़ नहीं किया जाए तो अच्छा है। कुछ एक हमारे एसपीज हैं जिन्होंने अपने इनिशिएटिव पे लोकल विलेजेस से बात करके क्लीन election की बात की, क्योंकि आ, हर समय डंडा काम नहीं करता। अगर लोगों को आप कन्विंस कर लें तो लोग अगर एक आपके साथ पार्टनरशिप में आ जाएं तो उसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, रादर देन कि हमेशा इन्फोर्स करना पड़े किसी चीज़ को। But over a period of time हमारे पास अब एडिक्वेट फोर्सेस हैं, 305 कंपनीज हैं, तो लिकर आ, हमने काफ़ी पकड़ी है पिछले इलेक्शंस के मुकाबले में, ऑलमोस्ट तीन गुना पकड़ी है। ड्रग्स का इनफ्लो nagaland में पिछले कुछ समय से बढ़ गया था, तो आ, मैं नहीं कह रहा हूं कि election के लिए ड्रग्स का यूज किया जाता है, बट ड्रग्स हमने बहुत पकड़ी हैं, नारकोटिक ड्रग्स बहुत पकड़ी हैं इस election सीजन में, जो कि एक कंटिन्यूअस प्रोसेस शायद बाद में भी रहेगी। कैश भी पकड़ा गया है, आ, कुछ एक वेपन्स पकड़े गए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, कुछ एक वेपन्स पकड़े गए हैं। सो मोर और लेस पीसफुल हो जाना चाहिए। अपनी तरफ से हमने और हमारे एसपीज ने किसी तरह की कोई कमी नहीं छोड़ी है। आ, कुछ जैसे nagaland में लोकल ब्रू बनती है जिसको मधु बोलते हैं, तो आ, इस बार आई थिंक बहुत समय के बाद हमने nagaland पुलिस ने जब इंडियन मेड फॉरेन लिकर का फ्लो nagaland में हमने कम करवा दिया, तो हमने हमें एक मौका मिला कि लोकल ब्रू जो है वो भी इंटॉक्सिकेंट है, उसको कर्टेल करने के लिए भी हमें एफर्ट करना पड़ा, क्योंकि बाकी जो लिकर का फ्लो कम हो गया था। आ, मेरे कुछ एक जो मित्र हैं और जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं, आ, उन्होंने ये बताया कि जो लिकर की बोतल पहले अगर सौ रुपए में मिलती थी कोहिमा में तो अब वो हजार रुपए तक मिल रही है। <laughs> तो which is itself credit worthy कि we have been able to stop the flow of liquor and cash into the area. So we are hopeful कि पीसफुल election हम करवा पाएंगे ये सब चीजें।
आपने बात की कि इस बार जो सुरक्षा व्यवस्था है चुनाव के लिए पुलिस की तरफ से चाहे और सेंट्रल जो फोर्सेज हैं उनकी तरफ से वो अच्छी रहने वाली है। क्या अपील करेंगे nagaland की जनता से, क्योंकि 80% मतदान हुआ था पहले, वो बढ़े, उसमें युवाओं की सहभागिता हो, महिलाओं की सहभागिता हो, बुजुर्गों की सहभागिता हो, समाज के हर वर्ग की सहभागिता हो, क्या कहना चाहेंगे nagaland की जनता से?
आ, दो बात कहना चाहूंगा कि ये आपको हर इंडियन सिटीजन को या हर डेमोक्रेसी में सिटीजन को ये एक आ, मौका जो अपना व्यू एक्सप्रेस करने का मिलता है, तो आ, सबसे अपील करना चाहूंगा कि मैक्सिमम नंबर में जाके वोट करें ताकि आप अपना चुनिंदा रिप्रेजेंटेटिव, अपनी मर्जी का रिप्रेजेंटेटिव चुन सकें। आ, दूसरा, इसके सिवा ये अपील करना चाहूंगा कि सब सिटीजन्स nagaland के जितने भी बाशिंदे हैं उनको या जो वोटर्स हैं कि पीसफुल कंडक्ट ऑफ इलेक्शंस में हमें हेल्प करें, वायलेंस ना होने दें, क्योंकि वायलेंस से जो मैं कहता हूं कि जो घाव शरीर पे और मन पे रखते हैं वो बहुत सालों तक रह जाते हैं। और nagaland की सोसाइटी क्योंकि अभी भी बहुत ट्रेडिशनल और ट्राइबल लाइंस पे बेस्ड है या विलेज लाइंस पे बेस्ड है, तो वो जो घाव हैं वो बहुत दिनों तक रहते हैं, वो दुश्मनी बहुत दिनों तक रह जाती है। तो सबसे यही अपील करना चाहूंगा कि अगर हम वायलेंस फ्री election करवा पाएं आप सबके सहयोग से तो ये बहुत अच्छा होगा।
तो DGP nagaland रूपिन शर्मा जी का कहना है कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है पुलिस की तरफ से भी, सरकार की तरफ से भी, और उनकी अपील भी है कि nagaland का युवा, nagaland की महिलाएं, nagaland के बुजुर्ग अपने जो लोकतांत्रिक अधिकार है मताधिकार का, उसका इस्तेमाल करें और लोकतंत्र को मजबूत करने में अपना सहयोग दें। कैमरामैन ब्रजा सुंदर राउत और कैमरा सहयोगी करणजीत सिंह के साथ पवन कुमार शर्मा, कोहिमा, nagaland.